बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार अभिनेता Salmankhan की फिल्म मच अवेटेड भारत, जिसका आप लोग बहुत बेसब्री से इंतजार करें। फिलहाल इस फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू हो चुकी है और फिल्म को 5 जून 2019 को रिलीज किया जाना। इस ईद हम Salmankhan के साथ होंगे फिल्म भारत के जरिए। भारत फिल्म को अली अब्बास जफर ने डायरेक्ट किया है और इसके प्रोड्यूसर हैं भूषण कुमार और Salmankhan के जीजा अतुल अग्निहोत्री। और आज हम आपको तीन बड़ी ऐतिहासिक फिल्म बताने वाले हैं और आपसे राय भी जानेंगे कि आप आखिर इस बारे में क्या सोचते हो। पहले फिल्म गदर की बात करें तो गदर फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर लगभग 133 करोड़ की शानदार कमाई की थी। फिल्म का बजट 18 करोड़ था। फिल्म ने लगभग 133 करोड़ की शानदार कमाई की थी। लेकिन फिल्म का सबसे बड़ा इतिहास ये था कि फिल्म के 50 मिलियन यानी 5 करोड़ टिकट बिके थे। जी हाँ, गदर फिल्म के 50 मिलियन टिकट बिके थे, तो वहीं पर शोले फिल्म के 60 मिलियन टिकट बिके हैं। 5 करोड़ टिकट बिके थे गदर फिल्म के, तो शोले फिल्म के 6 करोड़ टिकट बिके थे उस समय। तीसरी फिल्म है भारत। जी हाँ, भारत फिल्म को लेकर फिलहाल अनुमान लगाए जा रहे हैं कि इस फिल्म के 1 करोड़ टिकट बिक सकते हैं। फिल्म का बजट लगभग 150 करोड़ बताया जा रहा है और फिल्म को काफी बड़े लेवल पर शूट किया गया है। इस फिल्म में Salmankhan के साथ Katrinakaif मुख्य किरदार में है, तो वहीं पर Salmankhan की इस फिल्म में हमें 4 नए नए लुक देखने को भी मिले हैं। फिल्म में सलमान के साथ कटरीना, ईशा पाटनी, सुनील ग्रोवर, जैकी श्रॉफ जैसे बेहतरीन कलाकारों ने काम किया है और एक बार फिर से हमें यह फिल्म गदर की याद दिलाने वाली है।